नेक्स्ट प्रश्न आता है कि इस, इस परेशानी के होने का कारण क्या है। तो इस परेशानी के होने का कारण अभी तक ठीक ठीक से पता नहीं है। तमाम तरह के एजम्पशंस हैं, हाइपोथेसिस हैं, जिसमें हार्मोन का रोल और भी कुछ कोबिनराइजेशन, ट्रॉमा, इस तरह का रोल भी कुछ साइंटिस्ट ने प्रपोज करने की कोशिश की है, लेकिन पुख्ता प्रमाण अभी भी मिसिंग है। मतलब अभी भी इस बीमारी के होने के पीछे कारण नहीं पता है। नेक्स्ट पार्ट ये आता है कि कैसे ये पता चला कि मुझे lichen sclerosus ही है। तो जो lichen sclerosus की बीमारी होती है वो उस वैसी जो सफ़ेद, हमने एक पिछले वीडियो में बात की थी कि तमाम तरह की सफ़ेद रंग की बीमारियां होती हैं स्किन पे, तो जिसमें जो विटिलाइगो है, जो चरक वाली बीमारी है, वो कभी-कभी जब शुरुआती फेज में हो lichen sclerosus तो डॉक्टर के लिए भी मुश्किल पैदा कर देती है पता कर पाना कि विटिलाइगो है कि lichen sclerosus है। विशेष करके लिंग पे जो, जननांगों पे जो होने वाला lichen sclerosus है, शुरुआती वाला बहुत डिफिकल्टी पैदा करता है डॉक्टर के लिए भी। तो ऐसे कंडीशन में डॉक्टर किस चीज़ का सलाह लेगा पक्का करने के लिए? तो ऐसे कंडीशन में बायोप्सी, जो स्किन बायोप्सी होता है, छोटा सा स्किन का टुकड़ा दो एम एम, तीन एम एम का काट के, चार एम एम का काट करके उसे माइक्रोस्कोप में देख लिया जाता है और अधिकांश केसेस में बिल्कुल पक्का पक्का पता चल जाता है कि आपको lichen sclerosus है कि विटिलाइगो है। लेकिन जैसे ही बायोप्सी की बात आती है और वो भी जननांग की स्किन पे, तो अधिकांश मरीज नकार देते हैं, डर जाते हैं, मना कर देते हैं। लेकिन अब एक दूसरी अच्छी चीज़ ये आती है कि काफ़ी दवाइयाँ विटिलाइगो की, जो चरक वाली बीमारी है, और lichen sclerosus की जो दवाई है, वो दोनों मैचिंग होती हैं। मतलब ऐसी दवाइयाँ हैं कि जो दोनों में फ़ायदा करती हैं। तो जब ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, मरीज़ मना करता है जांच के लिए, तो उन दवाइयों का डॉक्टर प्रयोग कर लेता है, जिससे कि दोनों में से कोई भी परेशानी हो तो वो ठीक होने लगे। तो ये एक अच्छी पॉइंट है कि कोई मरीज सच में बहुत डर गया है, नहीं समझाने पर भी मान रहा है, तो उसमें भी एक विकल्प उपलब्ध है कि आपने, लेकिन यदि घाव बन रहा है, यदि घाव बन रहा है, ब्लीडिंग आ रही है, तो उस कंडीशन में आपको बिल्कुल नहीं डरना है और उसमें आपको बायोप्सी डॉक्टर बोल रहा है तो करवाना ही करवाना है, क्योंकि बायोप्सी जो है वो कैंसर के लिए बहुत ही ज़रूरी टेस्ट है। तो उसमें बिल्कुल भी एक बार भी नहीं सोचना है कि बायोप्सी करना है कि नहीं है, डॉक्टर ने बोल दिया तो उसको फॉलो कर लेना है। नेक्स्ट पार्ट आता है ट्रीटमेंट का, कि इसका ट्रीटमेंट कैसे हो। तो इसके ट्रीटमेंट के लिए तमाम तरह की दवाइयाँ उपलब्ध हैं, मल्टीपल दवाइयाँ उपलब्ध हैं, लेकिन जो सबसे पॉपुलर ट्रीटमेंट है वो है लगाने वाले कॉर्टिकोस्टेरॉइड ग्रुप की दवाइयाँ। तो इस परेशानी में जो सबसे मजबूत क्वालिटी का कॉर्टिकोस्टेरॉइड दवाई होती है, जैसे क्लोबेटासोल, हेलोबेटासोल, मोमेटासोन, तो इस तरह की दवाइयाँ डॉक्टर इस्तेमाल करता है। तो जब मजबूत क्वालिटी का दवाई इस्तेमाल करे तो कुछ लोगों के मन में डर पैदा हो जाता है स्टीरॉयड के नाम पे, तो बिल्कुल नहीं डरना है, लगाने वाली स्टीरॉयड है और आपका डॉक्टर सोच समझ के दे रहा है। दूसरी जो दवाइयाँ होती हैं वो होती हैं कैल्सिन्यूरिन इनहिबिटर, मतलब कि टैक्रोलिमस एंड पाइमेक्रोलिमस। तो ये दवाइयाँ भी काफ़ी कारगर होती हैं और इन दवाइयों को लंबे समय तक देना होता है। तो ये, ये सभी प्रकार के lichen sclerosus में काम करती हैं।
यदि किसी की बीमारी तेज है तो उस कंडीशन में डॉक्टर जो है दूसरी दवाइयाँ भी देगा, जैसे कि ओरल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, इसी तरह से मेथोट्रिक्सेट, साइक्लोस्पोरिन, रेटिनॉइड ग्रुप की दवाइयाँ जैसे एसिट्रेटिन। तो ये सब जो दवाइयाँ होती हैं इन दवाइयों को डॉक्टर देता है और कई बार दवाइयाँ लंबे समय तक चलानी पड़ती हैं, लेकिन इन दवाइयों से अधिकांश मरीजों को बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता है और जल्दी तेज़ी से फ़ायदा मिलता है। जैसे कि कॉन्स्ट्रिक्शन जो हमने बात किया था कि चमड़ी जैसे चमड़ी ऐसा लग रहा है कि कस रही है तो वो ढीला पड़ने लगता है, बहुत तेज़ी से ढीला पड़ने लगता है। तो इन सब चीज़ों में तेज़ी से फ़ायदा मिलता है। पुरुषों में एक बेनिफिशियल चीज़ ये है कि जो प्रीप्यूस की स्किन है उसको सरकमसीजन, जैसे जो साधारण भाषा में गांव के भाषा में खतना बोला जाता है, उसको लेज़र के द्वारा सरकमसीजन करके हटाया जा सकता है और बीमारी से छुट्टी पाई जा सकती है बिना दवाई के। तो डॉक्टर आपको सरकमसीजन का सलाह दे रहा है तो उससे भी डर नहीं रखना है, क्योंकि वो बहुत ही छोटी सर्जरी है, दस मिनट की सर्जरी है, पंद्रह मिनट की, और आपको उसी दिन छुट्टी मिल जाती है, तो उससे भी डरना नहीं है। जो बॉडी पे lichen sclerosus है उसमें कुछ डॉक्टर एक्स्ट्रा ट्रीटमेंट यूज करते हैं जिसे बोला जाता है फोटोथेरेपी। तो फोटोथेरेपी में कुछ दवाइयाँ होती हैं जो खा करके धूप दिखाना होता है, या फिर कुछ लगाने वाले सॉल्यूशंस आते हैं जिनको लगा करके आपको धूप दिखाना होता है। तो फोटोथेरेपी बहुत कारगर है। इसी तरह से फोटोथेरेपी का ही एक मॉडिफाइड फॉर्म है अल्ट्रावायलेट बी थेरेपी। तो अल्ट्रावायलेट बी थेरेपी भी इस्तेमाल की जाती है और फायदेमंद पाई गई है, काफ़ी फायदेमंद पाई गई है। लेकिन जब बात आती है जननांग पे होने वाले lichen sclerosus की, तो इसमें डॉक्टरों में थोड़ा सा आपस में मतभेद है, क्योंकि फोटोथेरेपी से कुछ रिसर्च में ये पाया गया है, विशेष करके जो वेस्टर्न मतलब कि जो विदेश के लोग हैं, उसमें कुछ केसेस में ऐसा संदेह, सस्पिशन पाया गया है कि फोटोथेरेपी से भी कैंसर डेवलप हो सकता है। तो इस वजह से कुछ डॉक्टर दे, देते हैं और कुछ डॉक्टर पीछे हाथ खींच लेते हैं। तो फोटोथेरेपी को लेकर के जननांगों पे कुछ डॉक्टरों में अभी भी कंफ्यूजन है, मतलब एक मत नहीं है। तो और दोनों का फुल प्रूफ प्रमाण नहीं है कि दोनों में से कौन सही है। तो डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर इस्तेमाल करता है, तो जो भी डॉक्टर गाइड करे तो उसको फॉलो कर ले, कोई उसमें घबराने की बात नहीं है। इसी तरह से स्त्रियों में जो होने वाला lichen sclerosus है जननांगों पे, उसमें भी सर्जरी को लेकर के काफ़ी ज़्यादा मतभेद है। कुछ डॉक्टर सर्जरी करना पसंद करते हैं, कुछ डॉक्टर केवल दवाइयों के भरोसे काम चलाते हैं। यदि आपके lichen sclerosus में कैंसर डेवलप होता है तो उस कंडीशन में उस ऑपरेशन और ज़रूरत पड़ने पे कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी इस तरह का भी उपचार करना पड़ सकता है। तो निष्कर्ष के तौर पर हम लोग ये समझें तो इसका सीधा सा मतलब ये है कि lichen sclerosus एक रिलेटिवली सामान्य बीमारी है और साधारण बीमारी है, लेकिन कुछ मरीजों में ये दिक्कत पैदा कर सकती है, जैसे पेशाब की धार पतला कर सकती है, पेशाब का रास्ता कम कर सकती है, जो सेक्सुअल रिलेशनशिप है उसमें दिक्कतें पैदा कर सकती है, जलन कर सकती है, दर्द कर सकती है, देखने में चरक की तरह दिख सकती है। तो इसमें से कोई भी परेशानी ऐसा नहीं है कि जो डरने की बात है। थोड़ा सा डरने की बात है कैंसर वाली बात, तो उसमें भी आप सतर्क रहेंगे तो कहीं से कोई परेशानी आने वाली बात नहीं है। रही बात ट्रीटमेंट की, तो ट्रीटमेंट इसका अच्छा है, लेकिन अधिकांश मरीजों में लंबा चलता है। बच्चों में बीमारी ज़्यादा अच्छी देखी गई है, जल्दी छोड़ देती है बड़ों की तुलना में। बच्चों में ये भी देखा गया है कि कुछ में बिना इलाज के भी अपने आप थोड़े समय के बाद बीमारी मर गई, लेकिन बड़ों में ये कम देखने को मिली है। तो बड़ों में बीमारी लंबी चलती है, लंबे समय तक इलाज चलाना पड़ता है। डॉक्टर के परामर्श में रहने पर इस परेशानी में किसी प्रकार का कॉम्प्लिकेशन नहीं डेवलप होता है। Thank you.